अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है Phonetic Awareness और Print Knowledge के बारे में। सो हम ये देखेंगे कि टीचर्स किस तरीके से एम्फसाइज़ कर सकते हैं Phonetics Awareness को और Print Knowledge को बच्चों की, जब वो उनके साथ रीडिंग कर रहे होते हैं, जब उनको अपने साथ एंगेज करके एक स्टोरी उनके साथ पढ़ रहे होते हैं। तो बुनियादी तौर पे ये एक सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है। आज जब टीचर्स जो हैं वो बाकायदा रीड आउट करते हैं वर्ड्स को, बाकायदा उनके सामने प्रोनाउंस करते हैं और एक तरीके से प्रोनाउंस करते हैं, स्पेशली अगर वो वर्ड्स ट्रिकी हों। जैसे कि मैंने आपको पहले ही एग्जांपल दी थी कि बहुत से हमारे सिर्फ अंग्रेज़ी के अंदर ही ऐसे वर्ड्स हैं जो कि लिखे किसी और तरह जाते हैं, पर उनकी प्रोनाउंसिएशन जो है वो ट्रिकी हो सकती है, डिफरेंट हो सकती है। उसके अंदर बहुत से वर्ड्स साइलेंट हो सकते हैं, आ, और हो सकता है कि वो वर्ड्स जो हैं वो इंग्लिश के ना हों पर इंग्लिश की किताबों में इस्तेमाल हो रहे हों, वो फ़्रेंच हों या किसी और ज़बान के हों। इसी तरीके से अगर हम अपनी उर्दू ही ज़बान देख लें तो हमारी उर्दू ज़बान के अंदर बहुत से ऐसे अल्फाज हैं जो कि फ़ारसी के हैं, जो अरबी के हैं, जो हिंदी के हैं। तो कई दफ़ा हम उन्हें गलत भी आ, गलत तरीके से भी बयान कर रहे होते हैं या बोल रहे होते हैं। तो जब टीचर ये पढ़ के सुनाता है या आपके पास ई बुक है उसके अंदर ये फ़ीचर्स मौजूद हैं, जब वो आपको सुनाती है तो हमें तरीका पता चलता है कि इन अल्फाज को कैसे पढ़ना है, आ, इन अल्फाज का क्या मतलब है, या ये अल्फाज कैसे इनकी आवाज़ निकलती है, आ, या इनकी फोनेटिक और फोनोलॉजिकल जो है हमें अवेयरनेस उसकी हासिल होती है कि ये क्या है। सो, इससे बेहतरीन तरीक़ेकार क्या होगा कि हम बच्चों के साथ पढ़ें और बच्चों को ना सिर्फ Print Awareness होती है कि ये अल्फाज लिखे कैसे जाते हैं, दिखते कैसे जाते हैं, आ, जब हमारी फॉर्मल राइटिंग में कहानियाँ होती हैं तो हम कैसे जुमले इस्तेमाल करते हैं, जब हम आम ज़बान में बोल रहे होते हैं तो उनका क्या मतलब होता है, इसके दरमियान कनेक्शन बेहतर होता है। आ, बल्कि ये एक फाउंडेशन है उनकी फंडामेंटल ऑरल स्किल्स का जो ज़रूरी है उनकी ट्रेडिशनल स्कूलिंग या मेन स्ट्रीम स्कूलिंग में जाने से पहले, ताकि उनकी अच्छी रीडिंग डेवलप हो सके। सो प्रिंट रेफरेंसिंग के अंदर हमारे पास नॉन वर्बल रेफरेंसेस भी जो हैं वो मौजूद होते हैं, जिसके अंदर आ, हम क्या करते हैं, बच्चों से जब कहानियाँ हम उनके साथ पढ़ रहे होते हैं तो हम ज़बान से नहीं बताते, कमेंट्स नहीं करते, प्रॉम्प्ट्स नहीं देते, क्वेश्चंस नहीं करते, क्यूज़ नहीं देते, बल्कि हम सिर्फ इशारा करते हैं आ, या हम उसकी ट्रैकिंग की तरफ उसकी आ, ले जाते हैं और पिन पॉइंट कर देते हैं। ये भी एक बहुत ही अच्छा तरीका है जिसके थ्रू बच्चों को Print Knowledge जो है आ, वो आता है या उनको समझ आती है। फॉर एग्जांपल अगर वहाँ आप कोई वर्ड्स पढ़ रहे हैं या कोई कमेंट्स या सेंटेंसेस पढ़ रहे हैं जो ट्रिकी हैं या किसी कैरेक्टर के बारे में पढ़ रहे हैं, तो आप इलस्ट्रेशन के अंदर उस कैरेक्टर की तरफ इशारा कर देते हैं कि ये ये वाला कैरेक्टर है। उसके अलावा वोकल रेफरेंसेस हैं जो कि हम जानते हैं कि हम कमेंट कर सकते हैं प्रिंट के ऊपर, बच्चों से सवाल जवाब कर सकते हैं और उसके बाद हम बच्चों को कह सकते हैं कि वो भी अपनी कमेंट करें।
उसके ये जितने रेफरेंसेस हैं उनका बुनियादी मकसद ये है कि हम बच्चों की अटेंशन वापस रीडिंग की तरफ लेके जाते हैं। एक चीज़ याद रखें, जो हमारी अटेंशन है उसका कोई अनलिमिटेड स्पैन नहीं है। अटेंशन का हार्डली लिमिटेड स्पैन जो होता है वो शायद दो तीन मिनट ही होता है। और अगर हम जब के बड़े हो चुके हैं, जब हम अटेंशन देते हैं तो हम पाँच से छः मिनट से ज़्यादा अटेंशन फोकस नहीं कर पाते। और जो अगला बंदा बोल रहा होता है, हमें लगता है हम उसे सुन रहे हैं, पर हमें समझ आना बंद हो जाती है और हम कहीं और पहुंच जाते हैं। इसलिए बार बार अटेंशन को वहाँ लेके आना पड़ता है और ये जो चीज़ें हैं इसके थ्रू बच्चों की अटेंशन जो है, रीडिंग एंगेजमेंट बढ़ती चली जाती है। कोलैबोरेटिव बुक रीडिंग के दौरान बच्चों की जो अटेंशन है हम वो विजुअल की तरफ भी लेके जानी चाहिए, प्रिंट की तरफ भी लेके जानी चाहिए। टीचर जब प्रिंट रेफरेंसेस दे रहे होते हैं तो वो बच्चों से मुख्तलिफ़ किस्म के जो है सवालात भी करते हैं और कमेंट्स भी देते हैं और उसके बाद उनको क्यूज़ भी देते हैं जिसके थ्रू वो वापस अपनी किताब की तरफ पलट आते हैं। टीचर्स जो हैं बच्चों को स्ट्रेंथन कर सकते हैं कि ये वर्ड्स साउंड कैसे करते हैं, इनका रिदम क्या है, इनको डिफरेंट तरीके से वो प्रोनाउंस करके दिखाते हैं, डिफरेंट एक्सप्रेशन के साथ दिखाते हैं, साफ बोल के दिखाते हैं, एक तरीके से उन वर्ड्स को आ, उनके सामने बावाज़ बुलंद बोलते हैं और या एक तरीके से एम्फसाइज करके पढ़ते हैं ताकि उसका फोकस बच्चे का वहाँ चला जाए और आपकी आवाज़ की जो पिच है वो उसको आसानी से समझ आ सके कि आपने इस वर्ड को कैसे प्रोनाउंस किया। अगर लंबा वर्ड है तो आप तोड़ तोड़ के फ्रेगमेंट्स में प्रोनाउंस करते हैं और उसको डिस्कशन में लेके आते हैं। इसके अलावा हमारे पास पैरालिंग्विस्टिक फीचर्स आ जाते हैं जिसके अंदर एक्स्ट्रा लिंग्विस्टिक वोकल क्वालिटीज़ हैं, कि आप उसको बोलते कैसे हैं। अभी हम इसको देखेंगे कि ये क्या है और इसका हमारी रीडिंग में कितना इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि जब हम बच्चों के साथ रीडिंग कर रहे होते हैं और हमारी जो वॉइस क्वालिटी है किस तरीके से हम उसको वर्ड का मीनिंग बताते हैं, कैसे हमारा उसके ऊपर स्ट्रेस होता है, वो कितना इंपॉर्टेंट है। नॉन वर्बल में है, नॉन लेक्सिकल एस्पेक्ट है जिसके अंदर जेस्टर्स आ जाते हैं। जेस्टर जो हैं वो बुनियादी तौर पे वर्ड लर्निंग के लिए बच्चों के लिए बड़ी ज़रूरी है, स्पेशली जब बहुत छोटे बच्चे हों, दो ढाई साल के। नॉन वर्बल फीचर है जैसे कि आपकी बॉडी लैंग्वेज है, वो बच्चों की इंगेजमेंट जो है वो उसकी तरफ ले आती है और उनकी कॉम्प्रिहेंशन आसान हो जाती है। अब आपको समझ जाइए कि दो तीन साल के बच्चे की कहानी होगी क्या, वो इतनी सिंपल होगी कि आप उसे जेस्टर के थ्रू भी बच्चे को समझा सकते हैं कि इसका क्या मतलब है और इस कहानी में क्या हो रहा है। आपका जो आ, एक क्रूशियल पैरालिंग्विस्टिक फीचर है उसको हम प्रोसोडी कहते हैं। प्रोसोडी का मतलब ये है कि आप कितने ड्रामेटिक तरीके से कहानी को पढ़ सकते हैं, आपकी आवाज़ की पिच कितनी अच्छी है, जो नरेशन आप पढ़ने जा रहे हैं उसको आप कितने बेहतरीन तरीके से बयान करते हैं। अगर वहाँ खौफ का सीन है तो आप उस खौफ को कैसे बयान करेंगे, और अगर वहाँ खुशी का सीन है तो आप उस सीन को कैसे अपनी आवाज़ को इस्तेमाल करते हुए बयान करेंगे। तो ये वो क्वालिटीज़ हैं जो टीचर्स को सीखनी भी पड़ती हैं, उनको प्रैक्टिस भी करनी पड़ती हैं।
अगर वो प्रैक्टिस कर लें और अगर वो इन चीज़ों को सीखें, इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं वहाँ पॉज ले लें, वहाँ एक मिनट के लिए रुक जाएं, एक ड्रामेटिक साइलेंट आ जाए, उसके बाद वो उन वर्ड्स को एक तरीके से बयान करें, तो बच्चों का फोकस उन वर्ड्स की तरफ जाता है और आपकी प्रोनाउंसिएशन की तरफ जाता है कि आपने उसे कैसे बयान किया। और ये उनके लिए बहुत अच्छी फाउंडेशन होती है कि वो सीख सकें कि इन वर्ड्स को किस तरीके से प्रोनाउंस करना है।